हाय गाइस, मैं Mehul Jain. तो आज मैं आपसे कुछ मज़ेदार सवाल, दिलचस्प सवाल, ऐसे सवाल पूछूंगा जो आपने शायद पहली बार ही सुने हो और उनके जवाब भी देना मुश्किल हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। खट्टा शहद कौन से देश में पाया जाता है? इस Video में हर सवाल इम्पोर्टेंट होगा, तो पूरा Video ज़रूर से देखिएगा। खट्टा शहद पाया जाता है ब्राज़ील में। दूसरा सवाल, कौन सी मछली नर से मादा बन सकती है, मेल से फीमेल? वह फिश है क्लाउन फिश। इस तरह से दिखती है आपको इमेज में जो जैसी दिख रही है पीले कलर की, और ये इसमें एक ऐसी शक्ति होती है जो नर से मादा बन जाती है। तीसरा सवाल, paheli है, छोटा सा धागा सारी बात ले भागा। थोड़ी मुश्किल है paheli. वह है टेलीफोन। धागा सारी बात ले भागा, देश के अलग अलग कोने में। चौथा सवाल, दुनिया का ऐसा कौन सा जीव है जिसकी है पांच आंखें? वह नायाब जीव है मधुमक्खी, जिसको सभी जानते हैं। दो बड़ी आंखें होती है और इसके बीच माथे के ऊपर तीन आंखें होती है। और छह इसी के साथ और मस्त बातें हैं कि इसकी छह टांगे और दो पंख होते हैं। किस किस को पता था? एक और मस्त सवाल, कौन सी नदी अपना रंग बदलती ही रहती है? वह नदी है कैनो क्रिस्टल्स, जो अपना रंग बदलती रहती है, कोलंबिया में है। और खासियत यही है कि हर मौसम के साथ ये अपना रंग बदलती रहती है। तो अगर कुछ नए सवाल, नए चीज़ें जानने को मिल रही है तो Video को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। छठा सवाल, अगर एक लड़का एक लड़की को प्रपोज करता है, ये सवाल पूछा गया था इंटरव्यू में, अगर एक लड़का एक लड़की को प्रपोज करता है तो प्रपोज करना क्या अपराध की श्रेणी में आएगा? इंटरव्यूअर ने पूछा कैंडिडेट से। आप अपने हिसाब से सोचकर जवाब सोचिए। सिंपल सा ही जवाब है, लेकिन बस जवाब थोड़ा सा लीगल टोन में देना है कि आईपीसी के किसी भी सेक्शन में प्रपोज करने को अपराध नहीं माना गया है, इसलिए सर ये अपराध की श्रेणी में बिल्कुल नहीं आएगा।
अब आ गया है सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, थंबनेल वाला क्वेश्चन, मस्त एकदम डिफरेंट। किस देश में मरे हुए लोगों से भी शादी की जा सकती है? क्वेश्चन सुनने में ही अजीब है, तो आंसर जानने के लिए कौन-कौन व्याकुल है? आंसर के लिए थोड़ा सा वेट और बढ़ाते हैं, पाँच की जगह दस सेकंड का टाइमर चलाते हैं। चलिए इस सवाल का जवाब है फ्रांस। फ्रांस में एक विचित्र कानून है जिसके तहत यहाँ लोग मरे हुए व्यक्ति या महिला के साथ भी शादी कर सकते हैं। हालांकि ऐसी शादी के लिए लोगों को राष्ट्रपति से इजाज़त लेनी पड़ती है। फिर अगर राष्ट्रपति को लगता है कि इजाज़त देनी चाहिए कुछ विशेष परिस्थितियों में, तो इस कानून के तहत उस व्यक्ति को मृतक के साथ शादी करने की अनुमति दी जा सकती है कुछ स्पेशल केसेस में। बाकी अगर डीप डाउन जाना है तो इस बात को और समझना पड़ेगा और गूगल करना पड़ेगा। बाकी ऐसा कुछ होता है भैया। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और ये वीडियो यहीं तक ही। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। Bye bye.